अलो दोस्तों आपका अपनी चैनल चन्दन प्लांटन अर्षरी में स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं कि चन्दन के पौदों के अंदर कितने दिनों के बाद हाड़ बुड बनने लगती है क्योंकि आप से भाई लोगों ने बहुत से कमेंट किये कि चन्दन के में ही आप लोग के लिए ये वीडियो तैयार की है तो आज हम बात करेंगे कि कितने दिन में सम्थिंग हार्ड बूर बनने लगती है तो आप देख रहे हैं चंदन प्लांट नर्सरे और ये आप ब्लांट देख सकते हैं चंदन का पोदा है बहुत अच्छी तरीके से गिरो का दाग और अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी कि चंदन के पोदो को गिरो कैसे कराएं और उनको तैयार कैसे करें चल्दी तो आप जाकर हमारी चैनल पर वीडियो देख सकते ह इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वादी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके चन्दन के पोदे में लगबग चार साल के बाद हार्ट बुड बनने लगती है और चार या पांच साल के अंदर उसमें हार्ट बुड बहुत जल्दी गिरोकन में सुरू कर देती है लगबग चार साल तलक वो उसके अंदर हार्ट बुड नहीं बन पाती और जब उसके अंदर हार्ट बुड बनने लगती है तो बहुत जल्दी से बनती है क्योंकि आपको उसका ध्यान आवस्य रखना चाहिए तीन या चार साल तलग उसको आपको रखानी की भी कोई अविसकता नहीं है कम से कम पांस साल तक तो आपको रखानी की कोई अविसकता नहीं है और यह जो हमारा प्लांट है यह आज मैं आपको आया हूँ एक चंदन का प्लांट लगाया हुआ है इनके पास आए हैं हम तो इस पोदे में आप देख सकते हैं इसमें बहुत अच्छी काफी हाट बुट निकल आएगी बहुत ही तखड़ा और अच्छा ब्लांट है आप देख लीजिए काफी लंबा है और बहुत श्ट्रोंग है इसके अंदर काफी हाट बुट निकल आएग हाँ तो आज की वीडियो में भाई लोगों आपने समझी लिया के हाट बुट किटने दिनों में बननी शुरू हो जाती है और एक वीडियो और आने वादी है किस मोसम में चंदन के पोदे अधिक लगा जाते हैं उस वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को पर लेना आपको वीडियो वीजल मिल जाएगी ओके धन्यवाद थैंक्स पॉर वाचिंगे